एक बार फिर आपका हमारे इस चैनल में हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। samarth yojana क्या है? 2022 की नई योजना उत्तर प्रदेश राज्य के अलावा 28 राज्यों में भी यह योजना चलाई जा रही है, जिसका उद्देश्य महिला शक्ति को आगे आगे बढ़ाना और महिलाओं का यहाँ पर महिलाओं को पूरी तरह से आत्मनिर्भर बनाना एक मुख्य उद्देश्य में आ जाता है। तो महीने में आप भी यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पर कमा सकती हैं। तो क्या है यह योजना, कैसे आप इसमें पंद्रह हज़ार रुपये कमा सकते हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सब कुछ डिटेल वाइज बताने वाला हूं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो लगातार आपके समक्ष लाता रहता हूँ। सामर्थ्य योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा लोगों को वस्त्र उत्पादन से संबंधित प्रक्रिया सिखाई जाएगी। इस योजना को आरंभ करने का मुख्य उद्देश्य देश को वस्त्र उद्योग में के क्षेत्र में आगे बढ़ाना और इस योजना के अंतर्गत देश के लोगों को वस्त्र उत्पादन के क्षेत्र में कौशल विकास किया जाएगा। samarth yojana 2022 के माध्यम से भारत की वस्त्र कारोबार में वैश्विक हिस्सेदारी बढ़ेगी। इस योजना के अंतर्गत परीक्षण प्राप्त करने के लिए लाभार्थी को नौकरी भी प्रदान की जाएगी। तो काफ़ी अच्छी खबर है महिलाओं के लिए, जो गरीब महिलाएं होंगी उनको इस योजना का, सामर्थ्य योजना का लाभ दिया जाएगा। और देश के बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिसको इसका सीधा-सीधा लाभ सरकार द्वारा दिया जाना है। तो इसमें शामिल किए गए जो 18 राज्य होंगे, कौन-कौन से ऐसे राज्य होंगे जिसमें इसकी शुरुआत की गई है। इस योजना के अंतर्गत इन राज्यों में के 4 लाख लोगों को वस्त्र उत्पादन से जोड़कर हुनर सिखाए जाएंगे। यानी कि वस्त्रों से उत्पादन, वस्त्र को आपको कैसे इसमें कार्य करना है, हस्तकला, जो भी इसमें कार्य होंगे वो हम आपको बताने वाला हूँ, कौन-कौन से कार्य कर सकते हैं और कैसे आप इसमें इनकम कर सकते हैं। तो बने रहें हमारे इस चैनल के साथ। तो आप राज्य देख सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, केरल, मिजोरम, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आसाम, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, कर्नाटक, उड़ीसा, मणिपुर, हरियाणा, मेघालय, झारखंड और उत्तराखंड। यानी कि 18 राज्यों में इस, इस योजना का लाभ उठाया जा सकता है। तो काफ़ी अच्छी खबर है आप सभी के लिए। तो आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं कि सामर्थ्य योजना के अंतर्गत सिखाया जाने वाला कार्य कौन सा है, कौन से कार्य के करके आप पंद्रह हजार रुपये प्रति माह से कमा सकते हैं। तो तैयार परि-, परिधान, भुने हुए कपड़े, धातु हस्तकला, हथकरघा, हस्तकला और कालीन आदि इसमें तैयार कर सकते हैं। सामर्थ्य योजना में महिलाओं पर रहेगा पूरा फोकस, यानी कि महिलाओं के लिए ही योजना बनी हुई है और महिलाओं के ऊपर ही पूरा फोकस रहने वाला है। वस्त्र क्षेत्र में कम क-, काम करने वाली 75% महिला है। इस बात को ध्यान में रखते हुए इस योजना के अंतर्गत महिलाओं को पर फोकस किया गया है और केंद्र सरकार की तरफ से यह स्पष्ट संदेश दिया गया है कि महिलाओं के लिए यह एक कुशल अब अवसर है, क्योंकि इस अवसर पर महिला फायदा उठाने की कोशिश करें। samarth yojana 2022 के अंतर्गत भारत की वैश्विक बाजार में वस्त्र क्षेत्र में हिस्सेदारी बढ़ेगी। आने वाले समय में वस्त्र उद्योग से 16 लाख कारीगरों की आवश्यकता पड़ेगी, यानी कि 16 लाख जो कारीगर होंगे उनको इसकी आवश्यकता पड़ने वाली है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए अगले तीन साल में इस योजना के अंतर्गत 10 लाख लोगों को प्रशिक्षित करके केंद्र में इसका निर्धारण किया जा रहा है। तो काफ़ी अच्छी खबर है, तीन दस लाख लोगों को इसका सीधा सीधा लाभ मिलने वाला है, जो कि गरीब महिलाएं, जो कि हमारे देश में बहुत सारी गरीब महिलाएं हैं जिसको इसकी आवश्यकता है। केंद्र सरकार ने 10 लाख लोगों को इसका सीधे सीधे यहाँ पर लाभ देने की बात कही गई है। तो सामर्थ्य योजना का उद्देश्य यही है कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश को वस्त्र उत्पादन के क्षेत्र में आगे बढ़ाना। इस योजना के माध्यम से देश के लोगों का कौशल विकास किया जाएगा, जिससे कि उन्हें नौकरियां प्राप्त होगी और वह अपना व्यवसाय करने में भी सक्षम बनेंगी। यानी कि उन्हें काम की, रोजगार की आवश्यकता तो होगी ही और नौकरी की प्राप्ति भी हो जाएगी और साथ साथ में अपना यहाँ पर व्यवसाय करने की भी एक नई यहाँ पर उनकी क्षमता बढ़ जाएगी। तो samarth yojana 2022 के माध्यम से बेरोजगारी की दरों में कमी आई है और भारत वैश्विक स्तर पर क्षेत्र में, वस्त्र क्षेत्र में तरक्की कर पाएगा। तो महिलाओं के लिए काफ़ी अच्छी खबर है, क्योंकि महिलाएं लगातार दिन रात एक करती हैं। ऐसे में इन महिलाओं के लिए काफ़ी अच्छी खबर कही जा सकती है। तो इस योजना में आपके लिए आवश्यक दस्तावेजों में आता है, इसमें आपका जो होगा आधार कार्ड होना बहुत ज़रूरी है और इस योजना के अंतर्गत आवेदक करने के लिए आवेदक को भारत का स्थायी निवास निवासी होना अनिवार्य होगा। आधार नंबर आपका होना बहुत ज़रूरी है। आधार कार्ड के थ्रू आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। निवास प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी है। निवास पत्र आपके पास बहुत ही इम्पोर्टेंट आवश्यक दस्तावेज में बन जाता है। राशन कार्ड आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। पासपोर्ट साइज फ़ोटो और मोबाइल नंबर, अगर यह आपके पास इतने सारे दस्तावेज हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी खबर है आप सभी महिलाओं के लिए। तो इसमें आप पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से आप कमा सकती हैं और अपने घर पर ही हस्तकला और हथकरघा जो भी नए नए यहाँ पर रोज़गार वस्त्रों से आते हैं तो आपको यहाँ पर प्रशिक्षित सरकार की तरफ से ट्रेनिंग दी जाएगी और इसमें आप पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से यानी कि तीन सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से आप यहाँ पर कमा सकती हैं। एक सुनहरा मौका आपके लिए बन रहा है। तो इसी तरह की सबसे पहले और सबसे लेटेस्ट खबर प्राप्त करने के लिए अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं नई टॉपिक और नई वीडियोस के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.